नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel Exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों यहां पे पीसीएस का जो है इंटरव्यू खत्म हो चुका है और रिजल्ट की तैयारियां जोरों शोरों से है, यानी पंद्रह से पहले ही है आपका रिजल्ट भी तैयार हो जाएगा। और किस प्रकार के इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, यानी करंट में जो भी आपके क्वेश्चन चल रहे हैं उसी से रिलेटेड जो है इंटरव्यूअर्स भी आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। जैसा कि अभी एक मुद्दा आया था, रामचरितमानस की चौपाई के विवाद को कैसे देखते हैं, ये देखिए, ये जो है डायरेक्ट आपसे इंटरव्यू के द्वारा ये क्वेश्चन पूछा गया है कि रामचरितमानस की चौपाई के विवाद को कैसे देखते हैं, आपका क्या है परसेप्शन, किस नज़रिए से आप देख पाते हैं, उसके बारे में आप जो है बताइए। और किस तरीके के सवाल पूछे जा रहे हैं, बहुत लोगों को उत्सुकता होती है कि इंटरव्यू द्वारा जो है कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं सिद्धांत और प्रयोग में क्या अंतर है ये पूछे जा रहे हैं। और नोटबंदी के दो फायदे और नुकसान आपको बताने हैं। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है, ठीक है। और साथ में अगर आप डिप्टी कलेक्टर बन जाते हैं तो प्रशासन के संचालन में समाजशास्त्र का इस्तेमाल कैसे करेंगे, कोविड प्रबंध में केंद्र और राज्य सरकार की क्या जिम्मेदारियां थीं और उन्होंने किसी इसे कैसे पूरा किया, कोविन ऐप के बारे में बहुत सारे लोग जो है ये सब नहीं देखते हैं, इसलिए जो है आप इंटरव्यू देने जाइए तो ये सारी चीज़ों की जानकारी आपके पास होनी चाहिए, ठीक है, कि आपके आसपास क्या हो रहे हैं इस समय और भी किस चीज़ पे विवाद चल रहा है, तो ये सारी जानकारी रहेगी तो आप लोग को पता रहेगा कि इंटरव्यू में आपसे इंटरव्यू में आपसे कुछ भी पूछा जाता है तो आप लोग बता सकते हैं। अब चलिए गाइस पूरा विस्तार से जान लेते हैं, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट स्टार्टेड। दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा प्रयागराज रामचरित की चौपाई को लेकर चल रहे विवाद को आप कैसे देखते हैं, यह सवाल पीसीएस 2022 के इंटरव्यू में एक अभ्यर्थी से पूछा गया। मंगलवार को पीसीएस इंटरव्यू का आखिरी दिन था। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी 15 अप्रैल से पहले अंतिम चयन परिणाम जारी करने की तैयारी में। पीसीएस 2022 का साक्षात्कार 20 फरवरी से शुरू हुआ था। पीसीएस के तीन सौ तिरासी पदों पर भर्ती के लिए 1070 अभ्यर्थियों को जो है साक्षात्कार के लिए बुलाया गया था। एक माह तक हुए इंटरव्यू के दौरान अभ्यर्थियों से ज़्यादातर ऐसे सवाल पूछे गए हैं जो समसामयिकी ज्वलंत मुद्दों एवं परिस्थिति आधारित रहे हैं। इसके अलावा विषयों से भी काफ़ी सवाल पूछे गए हैं। हालांकि पीसीएस की अंतिम परीक्षा है जिसमें वैकल्पिक विषय शामिल थे। पीसीएस 2023 से मुख्य परीक्षा का पाठ्यक्रम अब बदल दिया गया है। अब मुख्य परीक्षा में वैकल्पिक विषयों की जगह सामान्य अध्ययन के यूपी विशेष दो प्रश्न पत्र जो है शामिल किए गए हैं। विशेषज्ञों के अनुसार पीसीएस 2022 के इंटरव्यू में पूछे गए ज़्यादातर सवाल अभ्यर्थियों के ज्ञान, उनकी तर्क शक्ति और समाज के प्रति उनकी समझ को परखने वाले रहे हैं।
इंटरव्यू के आखिरी दिन एक अभ्यर्थी से पूछा गया कि अगर आप एसडीएम बने तो आपके सामने सबसे बड़ी चुनौती क्या होगी और उससे कैसे निपटेंगे। तो एक अन्य अभ्यर्थियों से सवाल किया गया, क्या भारत में सभी प्रकार टैक्स को एक टैक्स में परिवर्तित कर दिया जाना चाहिए, इस पर अपने विचार दीजिए। एक अभ्यर्थी से पूछा गया, संयुक्त परिवार और नाभिकीय परिवार क्या होता है, अगर आप और आपकी पत्नी दोनों कलेक्टर हैं तो आप किस परिवार के अंतर्गत आएंगे। तो ये देख सकते हैं इस तरीके के क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं आपके इंटरव्यू एग्जाम में, जो भी लोग पीसीएस का इंटरव्यू देने गए हैं, तो वो मैंने सोचा आप लोग को बता दिया जाए, ठीक है। तो ये रही जानकारी, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, लव यू ऑल।